सिद्धू मुसेवाला की हत्या के बाद अब लगता है कि कोई गैंग वार शुरू होगी दरसल मशूर पंजाबी सिंगर सिद्धू मुसेवाला की हत्या के बाद दिली अंसियार के नीरज बवाना गैंग ने धम की दी है नीरज बवाना गैंग ने एक पोस्ट किया है जिसमें उसने लिखा है कि भाई की मौत का बदला दो दिन में लिया जाएगा नीरज बवाना की पोस्ट को देखें तो इसमें लिखा है सिधु मुसेवाला हमारा दिल का भाई था दो दिन भीतर रिजल्ट दे देंगे बवाना गैंग के साथ तिल्लू तेजपुरिया, कोशल गुडगाओं और दविंदर बंबीहा गैंग भी जड़ा हुआ है ऐसे में आने बाले दिनों में पंजाब में गैंग वोर की आशंका बढ़ गई है अब आपको ये भी बता देते हैं कि आखिरकार कौन है नीरज बवाना नीरज बवाना दिल्ली का रहने वाला है उस पर हत्या, डकैती, लूट पाट, फिरोती समेत, संगीन अपराद के कई मामले दर्च हैं फिल्हाल वो तिहार जिल में बंद है, यहीं से वो गैंग ऑपरेट भी कर रहा है नीरज की गैंग में हरियाना, उत्तरप्रदेश और पंजाब के बदमाश शामिल है हत्या, हत्या की साजश, जबरनुगाही, जमीन पर कबज़ा जैसे मामलों में वो आरोपी है इस पर करीब 40 केस रेजिस्टर्ड है अब सवाल ये है कि नीरज बवाना सिद्धू मुसेवाला की मौत का बदला क्यों लेना चाहता है दरसल बंबीहा गैंग लॉरेंस बिश्नोई गैंग का दुश्मन है बताया जा रहा है कि मुसेवाला बंबीहा गैंग से संपर्थ में था इसलिए विरोधी बिश्नोई गैंग ने उनका मॉर्डर करवा दिया वही नीरज बवाना के बंबीहा गैंग से दोस्ताना संबंध है सिदुमसेवाला की मौत के बाद नीरजबवाना गैंग ने खुला चैलेंच दे दिया है इस गैंग ने मुसेवाला के हत्या की आलोचना करते हुए गंवीर परनळाम की चिताव ने दी है इधर S.I.T की जान जारी है इसे बीच मुसेवाला के हत्या के बाद एक बार फिर से पज़ाब दिली में गैंग वर्ड शुरू हो सकता है ऐसी भी आशंका जताई जा रही है दरसल लौरेंस बिशनोई ने सोचल मीडिया पोस्ट के जरीए दावा किया था विक्की मुदुख्यडा के हत्या का बदला लेने के लिए ही लौरेंस बिशनोई ने सिद्धु मुसेवाला के हत्या करवाई थी अब मीरज बवाना, बांबिया गैंग सिद्धु मुसेवाला के हत्या का बदला लेने की बात सोचल मीडिया पर पोस्ट कर रहे हैं लौरंस बिश्णोई गैंग और नीरज बवाना गैंग में अक्सर गैंग बाउट चलता रहता है दोनों एक दूसरे के शूटर्स की हत्या करते रहते हैं बिश्णोई गैंग ने 2021 में हुए एक मॉर्डर का बदला लेने के लिए सिध्धू को मारने का दावा किया है वहीं अब सिध्धू मुसेवाला का बदला लेने की कसम नीरज बवाना गैंग निखा ली है NBT Online के रिपोर्ट